कीट नाशकों के कारण होने वाली दुरगटनाएं और आपात स्थितियां संपत्तियों, परियावरण और वन्य जीवों को हानी पहुँचा सकती हैं। उनके कारण अनुप्रियोग करता और प्रथम प्रतिसाद करताओं के स्वास्थ के लिए संकट उत्पन हो सकता है। इसके कारण वित्यक शती और देता दावों का भुकतान भी करना पड़ सकता है। GHS में स्वास्थ्य, शारिरिक और परियावरणिय जोखिमों को वर्गिकृत करने के लिए मापदंड शामिल किये गए हैं। इसमें उलेक किया गया है कि लेबल और सेफटी डेटाशीट इसे अब के बाद SDS कहा जाएगा में कौन सी जानकारी शामिल की जानी चाहिए। SDS में उतपाद और चिकित्सा या प्रात्मिक चिकित्सा उपचार के लिए जोखिमों, सावधानियों और प्रतिक्रियात्मक कारिवाहियों का उलेक किया गया है। Occupational Safety and Health Administration इसे अब के बाद OSHA कहा जाएगा चाहता है कि नियोकता SDS का उप्योग करें और विभिन स्थानों पर इसकी प्रतियां रखें। SDS में हरे उतपादों के जयन के लिए अधिक तकनीकी जानकारी शामिल है। हाला कि इनका उप्योग संहिय या राज परिवहन निस्तारण और जानकारी के अधिकार से संबंधित आवशक्ताओं से जुड़ी जानकारी शामिल करने के लिए किया है। Emergency Response Plan, इसके बाद इसे ERP कहा जाएगा, आपात स्थितियों को और बत्तर स्थितियों में बदलने से रोकता है। सुनिचित करें की एक ऐसा समनवयक हो, जिसके पास आपात कालीन निर्ण लेने, सभी आवशक कॉल करने और आवशक कागजी कारवाई करने का अधिकार हो। कारियाल है, दुकान, तथा ट्रकों में आपात कालीन फोन नंबर और संपरकों की लिस्ट लगाएं। प्लान में उन समस्त महत्वपूर्ण सूचनाओं का उलेख होना चाहिए, जिसकी आवशकता आपात कालीन करवियों को पढ़ने की संभावना हो। पहुच सडकें, बिजली, पानी, गैस बंद करने के स्थान की जानकारी, फायर अलाम्स, अगनी शामक यंत्र और अन्य आपात कालीन उपकरण, जल प्रवाह की जानकारी और बाड या फाटक और ज्वलन शील पदार्थ, आसपास के क्षेतर से संबंधित सुविधा का प् NFPA Hazard Identification System एक ऐसा रेटिंग सिस्टम है, जो अपातकालीन कर्मियों की सहायता करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है, यहीरे के आकार वाला चेतावनी संकेत होता है, नीला सेक्षन स्वास्त जो खिमबाला है, लाल सेक्षन ज्वलन शीलता जो खिमबाला है, सफेद सेक्ष विशेश जो खिमबाला है, लाल सेक्षन अस्तिरता वाला है, जो अलंचील चीजों को उश्मिय स्रोतों से दूर रखें, फायर डिटेक्टिंग सिस्टम लगाएं और कर्मचारियों को अगनी शामकी यंत्र का उप्योग करने हैं तो प्रशिक्षित करें, सुनिशित करें अनुकारियों को SDS, लेबल, अपातकालीन योजना और स्थल मांचित्र उपलब्ध कराएं, पानी के प्रवाह और टपकते कीट नाशक को रोकने के लिए बम्र्स का निर्मान करें, अगर आग जल रही है तो उसे स्वैम बुझने देने या उसे बुझाने के विशय में न अपने विवे का नुसार लें, बीमा एजन्ट केंदर प्रवंधन को कॉल करें और राज और संगिय एजन्सियों द्वारा निर्धारित किये गए सभी आवशक नियामक फोन कॉल्स करें, किसी कीटनाशक का छोटी या बड़ी मात्रा में आकस्मिक बहाव को छलकना कहा जा टपकने वाले डिब्बों को बड़े डिब्बों में रखें, रिसाफ को बंद करने का प्रयास करें और सामग्रियों को नए डिब्बे में डालें, दाबानुकूलित प्रणाली से रिसाफ रोकते समय पंप बंद कर दें, छलके हुए स्थानों की कभी भी अंदेखी ना कर पर सोखने वाली स्पिल ट्यूब का इस्तेमाल करें। पालन करने के लिए तैयार रहें। अपातकालीन अनुकारी, समाचार मीडिया और जनता के साथ बातचीत के रिकॉर्ड रखें और फोटो लें। अपने उपकरणों और परिवहन वाहनों के समुचित अनुरक्षण के द्वारा आकस्मिक छलकाव को रोकें। रिसाव और टपकाव फटी हुई पाइपों या धीले पाइप के क्लैंप से हो सकती है। ड्राइविंग करते समय सेलफोन का उपयोग न करें। दुरघटनाओं की रोक थाम के लिए रक्षात्मक ड्राइविंग तकनीकों का उपयोग करें। प्रत्यक परिवहन वाहन में और कीट नाशक को मिश्रित करने, लादने और रखने के स्थान पर एक छलकाव सफाई किट रखें। सफाई किट में आपात कालीन सहायता के टेलिफोन नंबर, PPE, सोखने वाली सामगरी, तकिये, मिट्टी और कैट लिटर, फावडा, जाडू और डस्ट पैन और प्रभावशाली डिटरजंट शामिल होने चाहिए। अपनी छलकाव किट को प्लास्टिक के डबे में रखें और उसे साफ सुतरा रखें तथा उसमें नियमित रूप से जरूरी बदलाव करते रहें।